Masala bengan की सब्ज़ी बना रही हूँ मैं आज, जो सबको बहुत पसंद आती है। तो चलिए फिर बनाते हैं masala bengan. Masala bengan की सब्ज़ी बनाने के लिए 250 ग्राम बैंगन, दो प्याज, थोड़े से लहसुन, दो तीन हरी मिर्ची और छोटा सा अदरक का टुकड़ा ले लिया। अदरक और लहसुन को सबसे पहले खरल में बारीक पेस्ट बना लिया। फिर कटर में दो प्याज, हरी मिर्ची को कट करके डाल लिया और मसाले भी इसी में डाल देंगे, जैसे हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, ये सब बेसिक मसाले इसी कटर में मिला देंगे और इनको पीस लेंगे। इसमें थोड़ा सा जीरा भी डाल दिया। इनको अच्छे से पीस लेंगे ताकि मसाले कटर में ही मिक्स हो जाएँगे। और जो लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाया था उसको भी कटर में ही डाल लेंगे और नमक भी डाल देंगे, क्योंकि हमने पहले नमक नहीं मिलाया था। फिर कटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा मसाला तैयार हो गया है बैंगन में भरने के लिए। इसको मसाले को बाहर निकाल लिया है एक थाली में। अब थोड़ा सा हरा धनिया बारीक बारीक कट कर लेंगे, क्योंकि इसको मसाले में मिलाएँगे। अब हम बैंगन को कट करेंगे, मतलब बैंगन के चीरे लगाएँगे। चीरे बहुत ही ध्यान से लगाएँगे, क्योंकि बैंगन में कभी-कभी कीड़े आ जाते हैं। अब हम सारे बैंगन के चीरे लगा देंगे ध्यान से देख देख के। अब धनिया और मसाले को मिक्स कर देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। अब मसाले को बैंगन में भरेंगे। बैंगन में मसाला धीरे धीरे अच्छे से भरेंगे ताकि सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आए। इसी तरह एक एक करके सारे बैंगन में मसाला भरते जाएँगे। सब बैंगनों में मसाला भर गया है। एक आलू को कट कर लेंगे, इसके छोटे छोटे पीस कर लेंगे। भरवा बैंगन में अगर आलू डाला जाए तो आलू का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आज ये bengankisabji हम कढ़ाई या कुकर में ना बना के डेगची में बनाएँगे और सरसों के तेल में बनाएँगे। सरसों के तेल में जीरा डाल दिया और जो बैंगन हमने भर के रखे थे उनको एक एक करके डेगची में डाल देंगे। डेगची में भरवा bengankisabji बहुत ही अच्छी बनती है, आप भी बना के देखना। सब्जी वास्तव में बहुत ही टेस्टी लगी थी। अब इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, फिर चलाते जाएँगे, ढकते जाएँगे। मुझे लगता है इसमें थोड़ा सा पानी कम रह गया तो इसके ढक्कन में हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, गर्म करने के लिए रख देंगे और फिर इसको वापस सब्जी में डाल देंगे। इससे हमारी सब्जी बहुत अच्छी बनती है। सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। यदि आपको मेरी bengankisabji पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना।